सारे लोगों ने उसे अप्रिशिएट भी किया है। जिन्होंने गलत तरीके से लिया है वो वो हैं जिन पे उसकी छाया पड़ती है। मैं इस बात को मानता हूं कि एज ए गवर्नर, मुझे इस बात का अफसोस है बल्कि कि एज ए गवर्नर मुझे अवॉइड करना चाहिए था ये बात कहने के, लेकिन मैं गवर्नर अगर नहीं हूं तो यही बात कहूं, क्योंकि कश्मीर के दुर्भाग्य और दुर्गति के लिए कुछ लोग जिम्मेवार हैं जिन्होंने इतनी लूट मचाई है, इतनी लूट मचाई है कि भारत के इतिहास में किसी स्टेट में किसी ने इतनी लूट नहीं मचाई। और यहाँ का बच्चा जो अमरनाथ पे मैं अभी गया था टट्टू लेके जाता, उसमें स्वेटर भी नहीं है। सारा सत्यानाश इन लोगों का किया हुआ है। और अभी भी ये they are behaving like sultans के जैसे हमारी ये स्टेट है, वो दिन चले गए, अब इनको ये इस पे क्लियर हो जाना चाहिए। जहां तक उम्र का सवाल है, वो कम उम्र का बच्चा, मैं उसके लिए अच्छी फीलिंग रखता था, लेकिन he is behaving like a political juvenile. वो हर चीज पे ट्वीट करता है। अच्छा, आप लोग उसका ट्वीट देखते हो, ट्वीट के बाद जो रिएक्शंस हैं लोगों के, जो कमेंट्स होते हैं, वो आप देखो, नब्बे परसेंट लोग उसको गाली देते हैं, उससे एग्री नहीं करते हैं, लेकिन उसकी आदत हो गई ट्वीट करने की। उसने जो मेरे लिए कहा कि वो अपनी रेपुटेशन DELHI में देखें, DELHI में तो मैं कुछ कर नहीं रहा हूं, मैं तो कश्मीर में कर रहा हूं, यहां देखो मेरी रेपुटेशन, लगाओ मेरे पे चार्ज, पब्लिक में पूछो, सड़क पे पूछो, मेरी भी पूछो और इनकी भी पूछो। मैं DELHI में अपनी रेपुटेशन की वजह से गवर्नर हूं और आप अपनी रेपुटेशन की वजह से वहां हो जहां हो, तो इस तरह की बात नहीं बोलनी चाहिए। रेपुटेशन में तो पचास साल से पॉलिटिक्स में हूं और आज तक खड़ा हूं, ना मेरे पास दादा का नाम है, ना बाप का नाम है, ना मेरे पास रुपया है तुम्हारी तरह दो लाख डेढ़ कमरे के मकान से यहां आया हूं। और मैं आपको गारंटी करता हूं कि मैं इनका जो भ्रष्टाचार है उसको खोद के और सबको दिखा के जाऊंगा। एज ए कॉन्स्टिट्यूशनल हेड मुझे इसको अवॉइड करना चाहिए था, लेकिन मैं अपने गुस्से और फ्रस्ट्रेशन में, चूंकि मैं एक साल से यहां देख रहा हूं, जो चीज खोदता हूं उसमें ये लोग मिलते हैं। मैं ताज में कहीं कॉफी पीने कहीं भी जाऊंगा, इसमें उनका हिस्सा है साहब, ललित में इनका हिस्सा है, किसी में किसी का हिस्सा है। इनके DELHI में मकान है, दुबई में मकान है, लंदन में मकान है, तीन पीढ़ी पे पहले ये कुछ भी नहीं थे। तो उससे आदमी बहुत उद्वेलित होता है, तो वो एक गुस्से में, बल्कि वो पूरे।